हेलो एब्रीबन आप समका स्वाहगत है कोर्ट फर एड्युकेशन में आज की स्वीडियो के अंदर हम बनाएंगे आपका लॉग इंट फॉर्म यूजिंग एच्टेमिल औन सी एस गाइस यह चोटा से प्रोजेक्ट होने वाला है इसके अंदर हम डिटेल में कवर करेंगे कि किस तरीके से आपको एडिजाइन में जो कि आपको मेरे स्क्रिन पर दिख भी रहा होगा सबसे पहले आपको बैग्ड़ाउंड देखिए कितना ओसम सा लग रहा है दैन इसके बाद में आपको एक कार्ड मिलेगा सेंटर में कार्ड आपको दिख रहा हुआ उसमें शैडव हमारा यहां पर लेबल के बाद आपका input, input के अंदर आपका placeholder, इसके बाद second है आपका password, passport में भी आपका same and then उसके बाद है checkbox, checkbox में आपका यहां पर forget password का है and then उसके बाद है आपका login का button यह देखिए awesome सा hover effect, okay, and then इसके बाद है आपका don't have account and यहाँ पे आपका registered का button इसके बाद दो button हम रखे हैं यहाँ पे आपका Google का और Facebook का जिसके अंदर हमने दोनों में आइकन यूज़ करें आपके found awesome 5, okay, कैसे यूज़ करते हैं आपके small project के अंदर वो भी हम देखेंगे और बहुत कुछ है CSS के अंदर इस channel पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़े देखने को मिलेंगी playlist के अंदर, recently मैं अभी यहाँ पे आपका react के सीरीज चल रही है, react के project चल रहे है, react tutorial जो आपका beginner to advanced पूरा cover कर रहा हम है, javascript के interview की series, advanced javascript, it means ES6, portfolio आपको चाहिए तो portfolio की website, and javascript basic, javas project, tips and tricks, it means free hosting, free domain, यह कैसे मिलेगा आपको, and bootchef5 के tutorials, and bootchef5 के आपके projects, and responsive login, and आपके landing page के design, यहाँ पे भी है, आपके पास में html css, and guys मैंने आपके यहाँ पे html css की बहुत सारे projects बना रहे हैं, जो के आपको दिख रहा होगा, पहली playlist ही हमारी, okay, बहुत कुछ है हमार resources, जितने भी आपको मिलेंगे, वो free of cost होने वाले, आप download कर सकते हैं, हमारी website से codeforeducation.com से, सारे links आपको about section में मिलेंगे, यहाँ पे, okay, यह सारे links यहाँ पे working है, जाएं आप और enjoy करें इस सारे content को, and उसके बाद चैनल को subscribe करें, bell icon को all पे click करें, जिससे की video की latest notification आपको सब सबसे पहले मिल सके, and guys, यहाँ पे बनाते हैं, सबसे पहले कि किस तरीके से यह बनाना है design, तो यहाँ पे हमार पास में आपका editor, okay, इस editor का हम use करने वाले है, इस पे हम बनाएंगे, scratch से बनाएंगे, okay, proper scratch से में चीज़न बताने वाला हूँ आपको इस video के अंदर, login, form, design, बड़ा कर लेते हैं, और यहाँ चलते हैं, यहाँ पे आपको view के अंदर आते हैं, word wrap कर लेते हैं, जिससे कि आपको चीज़न दिखती रहे, अब हमें क्या करना है, कि हमें font awesome का icon यूज करना है, यहाँ पे, तो आपको किस तरीके से मिलेगा font awesome icon, तो एक बार चलते हैं यहाँ पे, इस copy करेंगे इस link को, और हमारे यहाँ पे चलेंगे, यहाँ आएंगे, awesome CDN link, ओके, यहाँ नहीं यहाँ में mention कर दिया, यह हमारा link, ओके, यह link हो चुका है, इसके बाद में अभी हमें चाहिए होगा यह font, आपका Google font, ओके, इसको भी हमें चाहिए होगा, तो य इनफ रहेगा, import वाले option पे चलेंगे, copy कर लेंगे इसको, ओके, और वापिस अपने यहाँ पे, live server हम use करते हैं आपका, ओके, आपने अगर मेरे प्रानी सारी वीडियो देखिए हैं, तो आपको पता हुआ किस तरीके से हम यहाँ पे projects बनाते हैं, small और larger project both, तो यहाँ पे ह मैं अपनी custom file बनानी होगी style.css की, एक file है हमारे पास में style.css, इसको link करना है हमें यहाँ पे, simple, ओके, यह देखिए, कुछ इस तरीके से आप link करेंगे, यहाँ ने लिंक करने के बाद में, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे मैं पहले google font family, ठीक हैं, यहाँ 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 सीडेन लिंक ले लिया, जो कि आपको visible हो भी रहा, यहाँ चलते हैं, यहाँ आपते हैं, word wrap के आपते हैं, word wrap कर लिया हमने, क्योंकि आपको side by side चीज़ें सारी दोनों दिखा नहीं है, that's why हम यहाँ थोड़ा सा screen को optimize करके चल रहे हैं, अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, हमने अपनी CSS की file भी बना लिए है, और अब यहाँ पे हम अपनी file को बनाएंगे कैसे, तो यहाँ पे जो folder structure है, उसको समझ यह पहले, मैंने क्या करा है कि एक image background के लिए download already कर रहे हैं, इसका भी link आपको description में लेगा, वहाँ से आप image download कर सकते हैं, फिर एक file है हमारे पास में index.html, style.css, यह दोनों files के अंदर जैसे आपने देखा कि CDL link और आपका font का link हमने download करके लेके आएं, वो आप भी कर सकते हैं, link description में, इसके बाद में next आपको dip लेना होगा यहाँ पे, class लेंगे आप, class के बाद में आपका background, background में यह देखे, background हो गया, इसके बाद में next इसके बाद में next, label लेना है आपको four, इसके बाद में next, label लेना है आपको four, इस पे कर देते हम user name, okay, name हो गया हमारा है यहाँ पे, अब इसके बाद input, input लेह, type हो जाएगा आपका यहाँ पे क्या, text, क्योंकि user name है just, okay, placeholder है हमारा है यहाँ पे, तो placeholder में हम क्या करते है, enter, ठिक, दोनों option अगर आप जब बनाएंगे से dynamic, तो दोनों option दोनों तरीके से, और एक का मौर करते है, auto complete को हम off कर देते हैं, यहाँ पे, नहीं चाहिए, ठीक है, अब हमें यहाँ पे, नहीं चाहिए, इतनी चीज़ को करूं, save and save करने के बाद देखेंगे, right hand side में आपको output भी दिखेगा यहाँ पे, इसके बाद करेंगे इसको copy, कर लेंगे paste, paste करने के बाद में यहाँ पे password और off रहने वाला है, यहाँ पे भी, अब इसके बाद में एक और div बनाएंगे आप यहाँ पे, इतनी चीज़ को अगर में save करने तो आपको दिखता चलेगा side by side, कि हम जो बना रहे हैं, वहाँ पे हमें reflect हो भी रहा है, forget लेंगे हम यहाँ पे, forget के बाद में एक और div लेना आपने वो, ओके, यहाँ पे check box बनाएंगे हम, इसके बाद है आपका span, span के अंदर हम क्या करने वाले, remember यह हो गया हमारा, remember me, यहाँ पे आप देखेंगे check box और remember me आ भी रहा है, अब इसके बाद में आपने देखा था, यहाँ पे आपका forget का भी था, okay, sign, तो यहाँ पे क् हम क्या करेंगे next, login कर दिया हमने यह देखें, और यहाँ पे आपका यह सारी के सारी चीज़ है, यह, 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 ओके, यह सारी चीज़ आ चुके हैं, इसके बाद एक div ले लेंगे हम, div पे आपको क्या करना है आपको, register, okay, register वाला sign ची हमें, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें text लिखना होगा, don't have an account, okay, then इसके बाद हम क्या करेंगे, anchor tag ले लेंगे, यहाँ पे आपका आजाएगा register, करेंगे save, and save करने के बाद आप दिखेंगे, तो दिखेंगे, अब इसके बाद में next, जो मैंने आपको यहाँ पे दो बटन दिखाये, दो बटन दिखाये ते वो ब आपको Google पे font awesome icons लिख लेंगे, जैसी आप icons लिखेंगे, आपको click करने के बाद में आपको कुछ इस तरीके से चीज़ें दिख रही है, आपको Google लिख लेना है, Google लिखने के बाद में यह है हमारा Google का icon, इस पे करेंगे click, click करने के बाद नीचे आएँगे, तो यहाँ पे आ एक चीज़ कर दिया आपने इतनी सी, और एक चीज़ और करेंगे, आप Google यहाँ लिख लेंगे, आपको लिख लेना होगा हमें, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आपको next, Facebook, इह देखें, आप Google भी change करना पड़ेगा हमें, यहाँ लिखना पड़ेगा आपका Facebook, यहाँ तो यह है हमारा content, HTML का जो हमने बना लिए और जो हमें यहाँ पे दिख भी रहा है, हमारा title, username, password, forget, login, registered, Google and Facebook का बड़ेटर, HTML के बाद में CSS में आएंगे हम, CSS में आने के बाद में सबसे पहले मेगा करता हूँ, star ले लेता हूँ, ठेक है, star again लेता हूँ, before, पॉमा लगाते ह इससे क्या होता है कि जितने भी spacing होती है, extra, वो remove कर पाते हैं हम पूरे के पूरे हमारे project पे, तो हम यहाँ पर padding 0, box sizing, यह हमने करा, अब आपने देखा कि सारे के सारी margin यहाँ से खतम हो चुकी है, अब हमें यहाँ पर करना क्या होगा, हमें यहाँ पर आपके variables बनाने हैं, CSS इससे के अंदर, देखे, variables कैसे define होते हैं, आपको double hyphen लेना है, फिर variable का नाम देना है, और property लिख देंगे, आप simple जो भी, जैसे कि मैंने यहाँ पर black लिख दी है, फिर इसके बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, black, okay, then यहाँ पर 333, इसके बाद next, तो मैं एक बार यह आपको नीचे description में देखने को मिलेगा, और वैसे तो आप सबको नीचे code के साथ सारी चीज़े मिलेंगे, हमारी website पर, आपको वहाँ से code डावलोड कर सकते हैं, सारो कुछ, okay, यहाँ चलते हैं, next, यहाँ पर body पर define करते हैं कुछ चीज़े, where लेंगे आप, जब कभी भी आ यहाँ पर pick करेंगे, ठीक है, images folder के अंदर से, हमारे पास में bg नाम की जो image थी, वो हमने ले ली, इसके बाद में यहाँ लगा देंगे, short hand property, no repeat, center, center, ठीक है, फिर background, background size कर रहे हैं हम, यहाँ पर cover, यह चीज़ भी कर दी, and then हमें पूरी height चीज़े, उसके तो 100 vh की कर दें हम, यह हमने कर दिया है, यहाँ पर, और यहाँ पर आपको वो पूरी की पूरी image यहाँ पर visible हो भी रही होगी, अब इसके बाद में next, क्या है हमारा यहाँ पर, हमने लिया आता सबसे पहले यहाँ पर आपका देखेंगे, कि background करके, ठीक है, वो background का जो shape है, वो ही बना लेत हैं, पहले हम, यहाँ पर मैं इसको लेता हूँ, class को, और यहाँ पर आपको 430px, मैंने इस चीज को convert करने के लिए extension भी डाला है, अगर आपको pixel यूज नहीं करना, तो आपको मेरे यहाँ पर आगे दीख रहा होगा, 34, ओके, आरिया, तो आप क्या करना होगा, आपको, extension के जो मैंने वीडियो बनाईए, वो देख लिए जाब, link description में, या तो आप यहाँ पर alt plus chat करेंगे, तो आपका directly convert हो जाएगा, किस में, REM के अंदर, ओके, तो यह feature भी है आपका, मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, बट मैंने सोचा, आपको बता देना चाहिए, तो बता दिया मैं क्योंकि बहुत सारे नई लोग होंगे यहाँ इसलिए, transform ले रहा हूँ मैं यहाँ पर, transform के बाद में आपका translate आएगा, translate में हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपका, minus 50, left हो जाएगा आपका यहाँ पर 50, top हो जाएगा आपका यहाँ पर 50, और opacity इसकी अरखेंगे 0.6, यह हमार main होने वाला, इतनी चीज़ को अगर मैं save करूँ तो अभी हमें reflection नहीं दिखा है, इसके अंदर हमने क्या करा था, background के अंदर हमने shape ली थी, तो shape class को ले लेंगे हम, height करेंगे, 200 pixel कर लेंगे हम, width, same, 200 pixel, absolute, absolute ले लिया हमने, order, radius, 50%, इतनी चीज़ को करा, अभी भी आपको shape न यूज करने वाला हूं, वो करूँगा आपका pseudo elements का, तो मैं shape लूँगा direct, first child लूँगा मैं, इसके उपर हम क्या करने वाले, background, और फिर यहां पे हमारा gradient मिलता है हमें, और हमने variable पहले define कर लिए हैं, तो dark blue हम यहां पे use करेंगे, पहला, comma लगाएंगे, then इसके बाद में second ह होगा आपका यहां पे light blue, इन दोनों को ले लिया हमने, ठेके, इसके बाद में next क्या करेंगे हम यहां पे, left होगा आपका यहां पे 80 pixel का, जिससे की थोड़ा सा वो top corner में आ सके, वो हम कर रहे हैं यहां पे, positive में नहीं रहेगा, यह भी negative में रहेगा, करेंगे save, and save करने के आप देखेंगे तो देखें, circle आपका create हो चुगा एक, यह चीज़ बन गया, अब इसके बाद में अगर मैं इसे करूँ copy, and copy करने के बाद में next circle भी जोग बनाने हमें, वो बनेगा आपका कैसे, वो बनेगा last child से, last child के अंदर हम एक काम और करेंगे, आप gradient के अंदर यहां जो हमने अभी बनाया था हम आपे, और यह हो जाएगा आपका right से 30 pixel का, and bottom से हो जाएगा आपका यह, minus 18, यह देखें, यह दोनों के दोनों circle हमारे ready हो चुके, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, form, direct form जो tag है वो ही लिए रहें, width लिंगे हम, 400 pixel का हो जाएगा आपका, background लेंगे हम यहाँ पे, background, RGB, A, ठीक है, white color को थोड़ा सा light करना है हमें यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, 0.3, कर लिया हमने, इसके बाद में position, absolute होगी आपकी यहाँ पे, transform लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है, transform लिया हमने, then इसके बाद में translate, and translate के अंदर हम करेंगे, minus 50, minus 50, यह यह चीज होगी, then इसके बाद में minus 50 आपका, top से, left से भी आपका इतना ही होने वाला है, यह देखिए, थोड़ा आप कर लेते हैं, border radius लेंगे हम, 10 pixel का करेंगे हम, यहाँ पे आपका, आएगा back, drop करके, property होती है हमारी filter के नाम से, मैंने बहुत सारे projects में करें रखिए, blur करे लेंगे हम यहाँ पे आपका 10 pixel का, ठीक है, यह चीज होगी आपकी, then इसके बाद है आपका border 2 pixel लेंगे हम, 2 pixel होगा, solid होगा आपका यहाँ पे, RGBA होगा यह, 255, 255, 255, इसका हमने variable नहीं बनाया है, that's why हमें लिखना पढ़ रहा है, बढ़ना हम सारी चीज़ें variable में ही ले 16, 0.6, करेंगे save, and save करने के बाद आप देखेंगे, तो देखेंगे, अभी जो चीज है, अभी आपको यहाँ पे चीज़ें नहीं दिख रही होगी, कि accurate नहीं आई है अभी, अभी देखेंगे, कि कैसे आएंगी वो सारी चीज़े, accurate, padding लेंगे हम यहाँ पे, 30 pixel का कर से 35 कर लेते हैं, अगर मैं यहाँ पे आपको इसको बड़ा करके दिखाओ, इसक्रीन तो आप यहाँ पे visible भी नहीं दिखेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे use तो करा है, हमने, बस negative में कर दिया है, तो इसको हम क्या करते हैं, positive कर देते हैं, ठीक है, करेंगे save, and save करने के बाद आप देखेंगे, circle ready है, आपका card ready है, form का, और content तो है भी उसके अंदर, अब इस content को यहाँ पर कैसे बना रहेंगे हम, हम लेंगे form, star, star का मतलब होता है, जितने भी उसके अंदर children होंगे न, वो सारे के सारे, हम एक बार में get करके, उनको हम सीधा white color दे सकते हैं, जो भी हम property यहाँ पर देना चाहें, letter space करेंगे हम यहाँ पर, 0.5 pixel का हो जाएगा यह, इसके बाद है आपका outline, भड़ा सा उप करेंगे, border हो जाएगा आपका यहाँ न, करेंगे save, and save करने के बाद देखेंगे, आपकी देखेंगे सारे के सारे text, अभी तक आपके black थे, जो की हो चुक है आपका line height, line height में आजाएगा आपका 42 pixel, text center चाहिए हमें, तो text line center, करेंगे save, and save करने के बाद देखेंगे, login हमारा कुछ इस तरीके से दिख पी रहा है, direct link के label को, जो हमने label लिया था, block करेंगे हम आपे, margin top होगा हमारा यहाँ पर, 30 pixel का होगा यह, font, size जो होगा हमारा, य और यहाँ पर आपका space आ चुका है हमारे यहाँ पर labels के अंदर, अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा, direct लेते हैं, input लेते हैं, input, display, block, block element बना दिया हमने, and height लेंगे यहाँ पर 50 pixel का, width हो जाएगा यहाँ पर 100% का, ठीक है, background लेंगे, background, RGB, ठीक है, comma लगाएंगे, 0.3, ठी border radius होगा आपका 3 pixel का यहाँ पर, padding लेने वाले हम, 0, 20, यह चीज होगी, इसके बाद में हम क्या करेंगे, margin लेंगे, margin लेंगे, margin टॉप से होगा, 8 pixel का, font size कर लेते हैं, यहाँ पर, क्योंकि define करना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर कितना size आना चाहिए, तो हम क्या करते है 14 pixel कर देते हैं, font weight होगा आपका यहाँ पर, 300 का, and transition, जो आपने over effect देखा था न, अभी, वो ही हम यहाँ पर smooth रखना चाहते हैं, that's why हम इसका use कर रहे हैं, अब हमने इतनी चीज़ों को लिखा जैसी, तो आपने देखा कि यहाँ पर, आपका input जो है, वो बन चुका है, label बन आपके पास color हो तो black, नहीं तो RGBA, और white color में ही हमें, थोड़ा सा 9 चाहिए इनका, करेंगे save, and save करने के बाद देखेंगे, अभी तक black color था, बट अब white आ रहा है हाँ आपके, अब इसके बाद में next क्या करना होगा हमें, input जो है, उसके उपर, उसके उपर जो hover होगा, box shadow, 00 40 pixel का होने वाला है, and साथ में RGB, जो RGB होने वाली है, वो हम क्या करेंगे, आपका, 8,7, 16,0.3, करेंगे save, and save करने के बाद आप चलेंगे तो देखें, यहाँ पर आपको दिख रहा हो, यह over effect बन चुका है, अब यहाँ पर next, अब क्या करना है है, यहाँ पर हमें next, तो next हमारा HTML में होता है, यहाँ पर, हमने यह भी कर लिया, ओके, label कर लिया, h3 कर लिया, input कर लिया, अब इसके बाद में हमें मिलता है, forget, जो forget वाला है, उस पर लेंगे हम forget को, display, align atom center, justify content, आपका space between करेंगे, जिससे की space आज रहे हैं, दोनों के बीच में, padding लेंगे हम, 20 pixel को, 0 and 0, that's it, करेंगे safe, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अभी, बट अभी वो हम adjust कर लेंगे उसे, उसका कोई बड़ा issue नहीं है, forget, not remember, इस class को हमने pick कर आप, हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर same property चीए हमें तो करेंगे copy paste, ठेक है, font size हमें font size, font weight नहीं, यह चीज भी होगी, अब इसके बाद में forget के बाट direct इसके अंदर का input है, उसको भी हमें थोड़ा सा size बड़ा देना होगा, क्योंकि हमने उपर सबको एक common बना के रखा है न, that's why यह ऐसा दिख रहा है आपको 1515, background color, RGB, और इसके बाद में 0.3, खोड़ा सा आप कर लेता हूँ मैं, जिससे आपको visible होता रहे, outline आप क्या करेंगे, यहाँ पर none कर लेंगे, नहीं चाहिए आपको margin में आएंगे, margin 0, 5 pixel का 0 and 0, करेंगे save, and save करने के बाद आप देखेंगे, check box आपका ready हो चुका है forget के साथ में, अब बार यह है, आपकी इसके बाद में next की forget A, जो A है आपका, उसके font size को, तो यहाँ पर आपका 14 pixel हो जाएगा, यह देखें, छोटा कर दिया हमने उसको भी, इसके बाद है direct हमार पास में button मिलता है, यहाँ पर आएंगे, button लेना है हमें, margin, करेंगे save, and save करन transparent use करेंगे यहाँ पर, box shadow हम करेंगे, यहाँ पर 0040 pixel का, again, RGB, and then इसके बाद में, यहाँ पर RGB A में, 8,7,16,0.1, ठीक है, थोड़ा सा shadow, हलका सा चाहिए हमें, then इसके बाद में wear ले लेंगे हम यहाँ आपर, white color लेंगे, जिससे की text visible होता रहे, adding आएंगे आप इसके बाद मे 15 pixel का, यह देखे, font size लेंगे, तो उससे पहले हम font weight ले लेते हैं, font size, ठीक है, 18 pixel का कर देते हैं, जिससे की थोड़ा सा बड़ा लगे हो, and यहाँ पर border हो गया आपका, border radius 5 pixel का, करेंगे save, and save करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपको visible हो रहा है, login आपका, कुछ इस 0.3s easy in out, जिससे के animation चल से के proper तरीके से, अब इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर margin हमारा इसलिए नहीं था, गलत हो रहा था, बट आप देखेंगे, आप तो margin आ चुका है, यह चीज़ भी done, it means की button बन गया, अब इस button के बाद में, हमने क्या करा अभी, यहाँ पर आ बाद में आप चलेंगे, यहाँ तो देखेंगे, बटन पर भी over effect आपका awesome सा दिख रहा है, अब बटन के नीचे का काम रहे गया है, नीचे का क्या काम था, आपका dot लेंगे, ठेक है, register करेंगे हम यहाँ पर register A, अब यहाँ पर font weight है हमारा font weight, और font weight में 600 होगे हमारा यह, हम wear लेते हैं, ठेक है, wear में हम dark blue color लेंगे, cursor pointer कर देंगे, करेंगे save, and save करके देखेंगे तो देखेंगे, अब इसके बाद में यहाँ पर social नाम की जो हमने अभी class बनाई थी न, यह देखें, इक बाद चलते हैं, class copy कर लेते हैं, यह, ठेक है, इसको ही अब हमें use करना है, तो करने के बाद आप देखेंगे, अभी भी कुछ चीज़ें यहाँ पर बिलुकुल प्रफ़ा नहीं है, जैसे कि, अब आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर direct registered A को कर दिया, तो उससे पहले हम एक चीज और कर सकते थे, registered लेते, and font weight ले लेते हैं यहाँ पर आपका, 600 कर देते इ and font size को भी यही डिकलेर कर देता है, तो बहतर होता है, तो देखें, यहाँ लिख देते हैं आपको 400 पिक्सल, यहाँ पर आपको देख रहा है, थोड़ा ज्यादा बड़ा लग रहा है आपको, तो यहाँ पर इसको कम कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से, अब आप देखेंगे क यहाँ पर आपको, 150 पिक्सल हो जाएगा आपको, बॉर्डर रेडियस है, ठीक है, 3 पिक्सल का होगा आपको यहाँ पर, adding है आपको यहाँ पर 8 पिक्सल का, 10 पिक्सल का, ओके, and display ब्लॉक हो जाएगा आपको यह, color में आपको वैर, वैर में आप क्या करेंगे, white color ले ले ल काम खता, तो यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर लेना है, dot go, ओके, यह classes कहां से आ रही है, यह classes आ रही है, go and pap के साब से, ओके, यहाँ से आएंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, background, ठीक है, background color लिया, where लेंगे, where में हम क्या करेंगे, dark, orange नाम की जो class है, उसे लेंग यहाँ क्या चीए है, हमें dark blue, करेंगे save, and save करने के बाद आप देखेंगे, तो देखेंगे, ओके, यह चीज भी done, अब इसके बाद में, यहाँ पर hover effect बनाना होगा हमें, और उसके साथ में एक चीज की यहाँ बटन दोनों चिपक के आ रहे हैं, तो यहाँ पर left लेंगे, 25 pixel का करतेंगे, करेंगे save, and save करने के बाद आप देखेंगे, done, अब एक चीज और करते हैं यहाँ पर, अब इसको मैं करता हूँ copy, करता हूँ paste, इस पर बनाना है हमें over, ओके, यह देखें, जो मैंने आपको light over दिखाया था न, वो हमारे पास में variable already है, यहाँ पर, जो blue color के ह इसके बाद में, again, copy paste करता हूँ मैं, इसके उपर जो होना है, आपको light orange करके, हम यहाँ पर variable को use करेंगे, और यहाँ देखेंगे तो देखेंगे आप, देखेंगे, अब यह direct हमने ले लिया, तो वो ऐसा color हो गया, हम ओवर लिखेंगे, चलेंगे, इसके बाद तो देखें इसके बाद last, एक step बचता है, आपका font awesome के icon के अंदर space करना है, तो लेंगे margin right, 4 pixel का कर देंगे, that's it, यह देखें, awesome सा, तो यह है आपका पूरा-पूरा HTML, guys, जो हमने पूरा cover करा, okay, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यह space के लिए था, यह form, यह form, यह आपका title, label, input, आ इसके बाद CSS, अगर आपको मैं दिखा हूँ, एक बार और again, तो यहाँ पर आप देखेंगे, देखे, आपने सबसे पहले, हमने font family लिया, फिर उसके बाद यह variable declare करे, फिर body आपका, फिर आपका यहाँ पर background color के जो shape दोनों बन रहे हैं, वो, इसके बाद में हमने यहाँ प password, check box, okay, then यहाँ आपका button, और यहाँ पर awesome save button, so guys, वीडियो में इतना ही था, उमीद करता हूँ, कि आपको वीडियो अच्छी लगे होगी, यह छोटा सा एक project बनाया था, हमने login form का, अगर आपको कोई भी doubt है, तो comment करके अपने doubt को आप पूस सकते हैं, अगर वीडियो पसं झाल